आप लोगों आप लोगों को हम बताएंगी के वर्ट्प्रेस की क्या टेक्निक्स हैं कौन सी ऐसे इसी स्लूशन्स हैं जिनके थू आप वर्ट्प्रस का एड्मिन या उसका बैकेंड आप मैंज कर सकते हैं प्लस इसमें हम क्या कर रहे हैं कि आपको SEO का क्यूंके Search Engine Optimization Search Social Media Marketing जो है उसके बारे में काफी ज्यादा क्यूरीस हमारे पास आ रही हैं तो हमने उसको भी अपनी वेबसाइट पर एड़ किया हुआ है आप जाकर जितनी भी हमने फिलहाल उसके उपर आर्टिकल्स और पोस्ट क किया हुए है आप उनको रीड आउट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट है WPBeginnerHacks.com आप उदर जाएं आप जाकर हमारे टूरियल्स पर हैं हमारे इंटरेक्टिव टूरियल्स होते हैं जो के बहुत ही इसी होते हैं बहुत इसी हमने उनको डिफाइन किया होता है बहुत डिट आप अपना जो भी आपका मसला इस वक्तिया प्लॉब्लम आपके साथ फेस हो रही आपकी WordPress की वेबसाइट के साथ आप उसको एजिली हैंडल ही कर सकते हैं Additionally हम क्या करते हैं कि हम आपको डेली बैसिस पर जो भी टेकनिकल न्यूस होती है वर्ड वाइड हम वो आपके साथ शेयर करते हैं आप हमारा Facebook का पीज भी चेक कर सकते हैं आप हमारी Twitter की फीट भी चेक कर सकते हैं Instagram पर आप हमें follow कर सकते हैं अगर अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दैन हिट एट एट क्लिक एट एट सब्सक्राइब तो माइट यूट्यूब चैनल बैल आइकन को प्रेस करें हैं so that मैं जो भी वीडियो next post करूं वो आपके पास continuously आपकी फील्ड में शो होती रहे और आप अप टुडेट में जो भी happenings या जो भी latest news हम आपके लिए पोस्ट कर रहे हैं Today our topic is how to install a free SSL certificate basically हमें काफी ज्यादा requests आ रही थी हमारी email पर के like क्योंके आप लोगों पता होगा के Google और जितने भी major search engines हैं आपकी website अगर obscure layer को use नहीं कर रही SSL certificate use नहीं कर रही तो आपकी website browser में as a insecure website show होगी most probably ऐसा भी होता है कि आपकी website privacy notice आना शुरू हो जाता है कि इस website में spans है या इस website को access करना audience के लिए ठीक नहीं है that will be a match for the business owner or a website owner who is running a small business so basically अगर आप देखें तो Google की इस update की वजया से हुआ यह है कि जितने भी small business owners हैं या वो website owners जिनके पास इतना like जिनकी सकत नहीं होती या जिनके पास इतना budget नहीं होता कि वो अपनी marketing और या बाकी चीज़ों को handle कर सकें उनके लिए ये बड़ी दुश्वारी पेश आगी है कि वो अब SSL like कैसे purchase करें क्योंकि अगर आप GoDaddy और या जतनी भी hosting companies हैं आप home से जाके SSL देखें तो आपको like $6 से minimum start होता है per month पर तो आप like $6 per month है अगर तो आप उसको करते हैं a year आप उसको multiply करते हैं तो that sum up around $72 और आप taxes हो गएरा उसमें include करें तो उस $75 तक चलाए राता है तो basically हमने उसके ऊपर तोना सा research किया उसके ऊपर जो भी हमारी R&D थी हमने उसे complete किया तो उसमें हमें ऐसा पता चला के let's encrypt एक ऐसी website है जो free SSL certificate provide करती है जी मैं बहुत ठीक कहा रहा हूं आप free SSL certificate install कर सकते हैं अपनी website पर और mostly जितने भी hosting providers हैं उनके साथ ये SSL certificate जो let's encrypt provide करता है आप उसके साथ अपनी website को configure कर सकते हैं basically हुआ ऐसा है कि recently एक update में क्यूंकि हमने YouTube चैनल थोड़ा सा देर से start किया है तो इसलिए like इसमें थोड़ा सा time lag गया आप लोगों को inform करते होगे कि let's encrypt is now merged with zero SSL तो zero SSL और let's encrypt ये दोनों एक non-profit organizations हैं जो के free SSL certificates provide करती हैं उन लोगों के लिए जो अपनी website को as a secure website show करना चाहते हैं with padlock so उसमें होता ऐसा है कि आप zero SSL के ऊपर आपको अभी जाकर account बनाना पड़ता है उसके बाद के हम अभी आपको थोड़ी देर में आपको मैं वो steps define करूंगा जित steps में आप देख सकते हैं कि बहुत easy steps है like three to four steps हैं बहुत easy आपने एक account create करना है आपने अपने SSL over generate करना है उसकी CTL generate करनी है उसके बाद आपने certificate sorry आपने domain verify करवानी है make sure you have all the tools available with you अपनी domain verification के लिए domain verification के क्या steps हैं हम आपको भी guide करेंगे बहुत easy steps है and then once you verify your domain they provide you a free SSL certificate which you can download and जब आप उसको download करते हैं तो वो एक zip की सुरत में आपके पास download होता है उसके अंदर ती files होती है आपने like extract करना होता है उसके बाद के कुछ आगे technical stuff आ जाता है like अगर आपको थोड़ी बहुत awareness है c panel की या control panel की आप जो भी hosting यूज कर रहे हैं whether it is Bluehost, GoDaddy, SiteGround या host monster, host getter जो भी आप like use कर रहे हैं hosting provider में mostly सब के control panels एक जैसे ही होते हैं सब में एक जैसे features होते हैं standard features होते हैं हमने उनको भी अपने article में screen shots के साथ आपके लिए display किया हुआ है आप उदर जाकर easily आप अगर हमारे steps को follow करते हैं तो आप free SSL certificate install कर सकते हैं successfully अपनी website पर and now I am going to show you how we can install an SSL certificate free of us let's watch okay guys हम चले हैं SSL install करने और हो भी free so free SSL install करने के लिए जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ के हमें सबसे पहले आपको जो चीज़ें चाहिए वो आपको यह चाहिए के आपके पास आपकी domain का जो भी आप website या जो भी आप domain इस्तमाल कर रहे हैं या जिसको आप secure कर रहना चाहते हैं उसका DNS कंट्रोल आपके पास बना बहुत जहरा जूरी है secondly उसके साथ उसकी वेब की hosting होनी जूरी है मतलब अगर आपकी domain के साथ hosting अटेश नहीं है तो आप उसको secure नहीं कर सकते यहां आप इस section में देखेंगे के यह एक OVSSL है जो mostly organizations के लिए use होता है और यह काफी expensive होता है तो हां क्यूंके free SSL certificate install करने जाया रहे हैं तो उसके लिए मैंने क्या किया है मैंने आपके लिए एक पहले ही wordpress का एक template मैंने install कर लिया है so that like आपको उसके process में आपका time is now यह हमारा wordpress का admin है हमें इसकी भी जुरुत पढ़ेगी but at the end of SSL installation हमें उस वर्ट प्रस backend की जुरुत पढ़ेगी जब हमें जाके अपने protocols को change करना पढ़ेगा HTTP से HTTPS के उपर so हम start करते हैं यह मेरा go daddy का account है मेरे पास जैसे के आप देख रहे हैं कि different domains है मेरे पास different hosting plans भी है मेरे पास और एक हमने SSL भी purchase किया हुआ है तो हमने क्योंके अपनी आपको बताना है कि free SSL कैसे install होता है तो हम उसके लिए wpbeginerhacks.com को use कर रहे हैं अगर आप इदर देखें तो यह मेरी जो domain है मेरे blog की wbbeginerhacks.com की यह उसका control panel है यह control panel की मतलब settings वोगरा होती है और इदर से आप SSL purchase कर सकते हैं जो के paid होता है free नहीं होता और आप इनकी prices भी देख सकते हैं कि किस type की prices हैं जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया यह around 75 to 80 dollars आपको normal SSL जो standard SSL होता है वो आपको per year charge करते हैं और यह वो पैसे हैं जो मैं आपके बचाने जा रहा हूं हम क्या करेंगे इसकी हमें जूरत नहीं हैं हम इसको बंद कर देते हैं और हमें अब जाना है zero SSL की website पर जब हम जाएंगे तो इदर हम एक new account create करेंगे वैसे को मेरे काफी सारे account उदर बने हुए हैं मैं mostly जो clients मुझे request करते हैं के like हमें websites क्यों चाहिए बट हमारे पास like इतने ज्यादा pay करने का नहीं है capacity नहीं है तो मैं mostly उन्हें यह recommend करता हूं तो हम इसके लिए वैसे तो आप इदर भी इसको एड़ कर सकते हैं मैंने यह domain copy की मैंने इसको इदर लगाया तो आप देखेंगे कि इसने यह दो domains इसने मुझे शोगा देए अब तो होगा क्या यह मुझे जो SSL तो वाइड करेगा वो www.wpbeginnerhacks.com www.wpbeginnerhacks.com के लिए मुझे SSL certificate देएगा यह सिर्फ आपको मैं यह दिखा रहा हूँ कि प्रॉसस क्या है नोगल होगा otherwise मेरी website पर already अगर आप WP beginner hacks के उपर जाते हैं तो उदर SSL already installed है और यह आपको as a secure website शो होगी मैं आपको भूभी दिखा देता हूँ बड़ यह आपको चूँके इसी के लिए प्रोवाइड करेगा तो सेंग यही स्टेप्स होंगे जो के हमने आगे follow करने हैं यह क्यूंके जो मैंने wordpress इंस्टॉल किया यह मैंने एक directory में इंस्टॉल किया है तो आपकी अगर root domain आपकी already एक SSR यूज़ कर रही है तो उसकी directories भी most probably secure होती है ठीक है आप यह देख सकते हैं के मेरी website के ऊपर आपको यह नजर आ रहा है padlock और इसकी अगर आप information भी देखते हैं तो हमारा certificate भी valid है और like यह website secure है तो without wasting much time let me show you how to install a free SSL certificate using zero SSL आप इदर से next step पर move करेंगे आप account ना भी create करें तब भी यह काम चल जाएगा बेहतर यह होता है के आप मतलब उसका sign up कर ले जो के फ्री है आपको किसी सब्सक्रिप्शन वगरे के जूरत नहीं होगी कोई credit card वगरे के जूरत नहीं होगी तो आप अगर उसको मतलब free plan को आप कर लेते हैं active तो that will be good for you आपके पास इनका dashboard आ जाएगा आप उदर जाकर अलाम से इसली अपनी चीजों को manage कर सकते हैं ठीक है यह देखे है मैं अब अपांट करेंगे जिसमें ये सब चीजें हमारी वैलिडेट हो जाएंगी और ये एजीली हमें अकाउंट क्रियेट करने देंगा करना है तो हमने क्या करना है हमने फ्री एससल सर्टिफिकेट एड़ करना है अपनी डेप साइट तो यह है आपका डैश्बूर्ड अब इस डैश्बूर्ड में इधर इस सेक्शन में वो आपको शो करेगा कि कौन कौन से ऐसे बिसिकली यह आपको तीन सर्टिफिकेट त्री ओफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड करते हैं जो के हर 90 डेज के बाद आपको रिनियू करना होता है तो इसमें क्योंके हम पहला सर्टिफिकेट कर रहे हैं तो इसलिए अब 90 डेज के जो सर्टिफिकेट आप बनाएंगे अपने अकाउंट में उससे इस सेक्शन में वो आपको बताएगा कि कौन कौन सा आपका सर्टिफिकेट है जो इस अकाउंट के थू आपने एड किया है बट वो एक्सपार होने जा रहा है इसमें ड्वाफ्ट में आपको वो चीजें बताएगा वो ऐससल सर्टिफिकेट बताएगा जो के आपने लाइक आपने प्रोसेस किये हैं बट आपने अभी तक उनको इशू नहीं करवाया या आपने डाउनलोड नहीं करवाया आपने उसकी सीटिया प्रपर जनरेट नहीं करवाई या आपने उसका ऐसस बट कि किसी वजह से आपने उनको यूज नहीं किया जो भी उनमें मसला है बट वह आपकी डुमें के लिए आपको जो होगी या वो सर्टिफिकेट्स उए इस आप नहीं कर रहा सके इसी दिए मैंने आपको in the start of video आपको मैंने बताया था कि आपके लिए ये बहुत जूदी है कि आपके पास DNS control हो जिस भी domain के आपके SSL इंस्ट्रॉल करने के लिए जा रही है और आपके पास उसके control panel का लाजमी access होना चाहिए क्योंके थे सब्दान में वार सकी तरह बीड्या शाया है थिस में जाया जाभाइ रचाहिए सब्सक्राम्राइव हो जनक व्याद नेति कास्क्टॉल कंभी कि आप जब आप जब पर आप टिक करते हैं तो वह आप से यह पूछ रहा है के आपको वाइल कार्ड चाहिए या आपको एक नारमल चाहिए आपको बस्क्राइब कार्ड का मसला यह होता है के वाइल कार्ड इस अड़्वांस टाइप ओफ ऐससल सर्टिपेट इस नॉट यह और ये pro version में आता है, आपको इसकी like membership पे करनी पड़ेगी and it is not free at all. So recommended is because हम आपको free SSL का बता रहे हैं, तो बेतर यह है कि आप इसको disable रहने दें और इसको enable ना करें और आप free SSL की तरफ move करें. मैं इस domain को copy करूंगा और मैं इस domain को इधर add करूंगा. अब यह देखिए यह आपको कह रहा है कि valid domain इंटर करें. valid domain यह क्यों कह रहा है क्योंकि मैंने इसके साथ HTTP और colon और slashes वगरा मैं लगाए हुए हैं तो यह इस वजह से उसको यह error दे रहा है. Once मैं उनको हटाता हूं तो यह automatically उसको verify कर दता है कि मेरी domain ठीट है. मैं इसकी जो validity select करनी है वो मैंने 90 days की select करनी है. तो हम इसको 90 days को select करेंगे और हम next step के ऊपर चले जाएंगे. अब CSR and contact. CSR basically generated key होती है जो के आपके SSR को या आपकी domain के साथ correspond कर रही होती है जिसके through आपकी domain पेचानी जाती है कि यह domain है phone see जिसके लिए यह certificate issue उबा होगा है. तो हम अगर इसको auto generate select करेंगे तो वो automatically इसकी जितनी भी advanced settings होंगी उनको वो handle करेगा. आप इस pop-up में भी देख सकते हैं कि वो कह रहे हैं उसमें advanced settings में आपको मजीद errors रहेंगे तो like हम mostly यह recommend करते हैं कि आप auto generate this so that आपका process easier next step पर आप जाएंगे तो यह आपको अपने packages store करेंगे जिसमें सबसे पहला free होगा है जो कि आपने already select किया हुआ है इसका वो आपको फिर से बता रहा है कि 90 days का यह certificate है जो के आपको team मिलेंगे ठीक है तो उसमें आपने देख लेना है अगर आप वैसे इनके minimal charges है इतने ज्यादा इनके charges नहीं है आप अगर इनको देखना चाहते हैं तो आप मतलब इनको भी try कर सकते हैं और बैसे मतलब क्यूंके हम free आपको बता रहे हैं तो मेरी राय यह है कि आप इसको first option को select करें और next step के ऊपर move रहे तो next step पर हम जैसे ही आते हैं वहां आपके लिए domain की verification आ जाएगी this is not like technical that enough but like इतना भी यह technical नहीं है बट आपको थोड़ी सी technical sense होनी चाहिए आपको इसके actually verification के तीन तरीका पार है तीन methods ठीक है आप एक email verification के थूँ कर सकते हैं second आप dns cname record add करके या dns record add करके आप इसको अपने domain को verify करवा सकते हैं तीसरा जो तरीका आता है वो आता है http file upload का आप ने इसमें ऐसे करना होता है कि आपको यह file download करके देते हैं उसको आपने cpanel में जाकर आपको फाइन को upload करना होता है और उसके बाद आपको आपके verification के process से दुबारा भूजरना होता है तो आपकी domain verified होती है but the most easiest way to get your domain verified is email verification application मैं अग्री मेरी दो जो वीडियोज आएंगी वो dns के ऊपर हो http file के ऊपर आएंगी but this is considered to be the most easiest way to get your domain verified in like minutes तो आप जब इसको select करते हैं तो इनके पास जो standard emails आ रही होती है वो आ रही होती है admin at administrator at hostmaster at hostmaster at and webmaster at अब like कोई भी अगर आप domain honor है या जो भी है हमारे पास जो mostly web addresses होते हैं या email addresses होते हैं वो होते हैं contact ad info ad like आपका जो personal नाम होता है आपने उसके ऊपर email मगारा बनाए होती है यह standard email address बहुत कम बनाए जाते हैं तो अब हमारे लिए मसला यह बन जाएगा कि हमने यह काम करना कैसे है या हम मतलब इन emails के ऊपर अपनी verification कैसे send करें उसका बहुत ही easy तरीका है आप अपने control panel में जाएं ठीक है control panel में आप ने देखना है कि email accounts कर आप email accounts में जाएंगे email accounts में जाकर आपने एक email create करनी है यह free of cost है इसमें कोई ऐसा मसला नहीं है कि आपको कोई hosting वाले को पैसे extra देने पड़ेंगे या कोई subscription वगरा purchase करनी पड़ेगी ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है हमने क्यूंके already हमने अपनी domain verify कर रवाई हुई है हमारा email account admin के नाम से बना हुआ है तो में भी आपको लाइट यह email is function वह बैट मैं आपको process go through कर रवारता हूं कि किस वह आपने अपना email account बनाना है तो यह यह जैसे ही पेज हमारा load होता है मैं आपको उसके बार गाइस तो डिस इस दी इंटरफेस जब आप email accounts के उपर क्लिक करेंगे तो आप इस interface में आएंगे आप यहां देख सकते हैं कि हमने already admin at wpbeginnerhacks.com हमने already बनाई हुई है क्योंके हमने भी verify करवाया है इस domain को Google के साथ या बाकी चीजों के साथ मैं आपनी next videos में मैं आपको बताऊंगा के Google Analytics मुगरा के लिए या Google Console मुगरा के लिए SEO के लिए आप जो domain ही यूज करते हैं उसको कैसे verify करना होता है but let's create a new email account so that आपको पता हो के आपने उसको कुम से process को follow करना है और आपने किस एक email account अपने लिए बनाना है तो हम एड्मिन का हमने आज रडी बनाया हुआ तो हम एक और ट्राइ करते हैं administrator कर लेते हैं या host master कर लेते हैं ठीक है मैं इधर administrator at wpbeginnerhacks.com अच्छा आपने एक चीज को बड़ा मल्हूजे खातर रखना है या आपने mind में रखना है अगर आपके पास different domains हैं control panel के ऊपर या एक ही hosting account के ऊपर तो आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि यहां आपकी वही domain select हुई हो जिसको आप verify कर बार रही है ठीक है मैं इसका इधर से password set करूंगा ठीक है यह auto generated password होता है या आप अपना भी password रख सकते हैं make sure के आपने यह email account और यह password आपने किसी ऐसी जगह पर copy कर लेना है जहांके जहां से आपको मतलब login होने में इसको असानी हो सके यह आपने option जू स्लेक्ट करना है send a welcome email so that आपको system जो है एक email send कर सके और आपको पता चल सके के आपकी email वाक्यी काम कर रही है आप create के उपर click करेंगे तो within seconds यह आपका email account जो हो create कर देगा system और यह देख है email account create हो गया उसका password save करने का भी option दे दिया ठीक है यह email account load हो रहे हैं जो के अभी show हो जाएगा यह आप email account करेख सकते हैं के new email account create हो चुका है अब मैंने क्या करना है मैंने check email के उपर click करना है और मैंने इस email account के inbox में जाना है अब होता ऐसे है कि आपको जब next के उपर जाते हैं तो आपको तीन service provider है जो email accounts mostly handle करते हैं hosting providers के लिए एक round cube होता है एक holiday होता है और एक squirrel होता है तो आप तीनों में से कोई भी select कर सकते हैं उनका mostly interface एक जैसे ही होता है उसमें कोई इतनी बड़ी मतलब परेशानी वाली बात नहीं है कि आप यह सोचने लगने करना है या हमारे article में तो यह चीज़ mention ही नहीं थी इस type का कोई ऐसा screenshot लगा हुआ तो ऐसा कुछ भी नहीं है आपने simply कोई भी आपने एक service provider आपने चूज कर लेना है इनके साथ squirrel नहीं है बाट होड़े ओ लाउंक्यूप मैंग जैसे आपको बताया था वो आप यूज कर सकते हैं आप इसके उपर click करेंगे तो यह आपको आपके email inbox में ले जाएगा ठीक है जो के थोड़ देर में ही आपके सामने आ जाएगा अधर आप welcome message भी देखेंगे जिसके थूँ हमें यह confirm हो जाएगा कि हमारी जो email है जो हमने अभी create की है वो email बिल्कुल ठीक से काम कर रही है ओके यह आप देख सकते हैं कि आपको email आ गई है यह welcome message होता है जिसमें email की configurations वगदा और उसकी settings वगदा आपको आती है तो अब आपने क्या करना है आपको पता चल गया कि मैंने email account create कर लिया और वो emails भी receive कर रहा है आपने इधर से email account create किया है उसको आपने select करना है और आपन आपने next step के ऊपर click कर रहा है अब यह आपको क्या बता रहा है congratulations your SSL certificate is in route however you need to verify ownership of your domain before installing your certificate please follow this step below तो basically अब आपने क्या करना है आपने क्योंके email verification आपने select की है जो method आपने select किया है domain verification का आप यह देख सकते हैं pop-up में वो आपको show कर रहा है कि आपने जो email verification send की है वो administrator at wpbna hacks के उपर आपने send की है तो आप अप क्या करेंगे आप अपने email account में जाएंगे server emails mostly बहुत slow process करती ह ठीक है तो आपने थोड़ी देर के लिए wait करना है आपने बार बार अपने browser को या अपने email को refresh करना है so that जैसे ही email आपके inbox में land करती है आती है तो आप उसको foreign से click कर सकें उसको open कर सकें और आप उसकी verification का process complete कर सकें इतना कोई आपको यह email की तरफ से तो आपने simply क्या करना है आप इसके उपर क्लिक करेंगे email के ऊपर आपको इसका content नीचे इदर show होगा once आपको यह email receive हो जाती है zero ssl की तरफ से to verify your domain next आपने क्या करना है यह आपको एक link मिलेगा जिस पर आप click करेंगे आपके लिए इसको download करना zip code को वह आपके लिए असान हो जाएगा ठीक है यह जैसे ही screen होती है यह यह तो परशानी है आप इसको पेस्ट करेंगे और आप देखेंगे कि आपको वह बता रहा है कि आपका order कंप्लीट हो चुकी है जैसा कि आप इस screen के ऊपर देख सकते हैं कि यह part 2 है और इसके ऊपर आपको वह यह चीज़ बता रहा है कि आपका domain control validation code जो है वो correct है मतलब ठीक है जो आपने इंटर किया है that means आपको domain verify हो चुकी है जैसा मैंने आपको पहले बता है हमारी domain already verified है तो वो आपको बता रहा है कि हम already उसको verify कर वा चुके हैं इसके हम उसको दोबरा process नहीं कर सकते बट अभी इससे क्या होगा इसके बाद आपने क्या करना है आप इसको verify कर रहेंगे ठीक है जब verify आप कर रहेंगे तो यह आपको आप उदर इमेल नहीं आ रही है कि वन्स आपकी domain verification complete हो जाती है तो उसके बाद जो आपको वो जिप फोल्डर देंगे जो आप उदर से डाउनलोड करेंगे जीरो SSL से वो आपके पास कोई इस शेप में आएगा जिसको आप extract करेंगे तो आपको यह तीन फाइल्स मिलेंगे एक फाइल होगी अगर कभी आपको इन दोनों फाइल्स को खूलने की जुरूरत पड़ जाए या इनको ओपन करने की जुरूरत पड़ जाए तो आप इसको नोट पैड में ओपन कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे हम हमारा प्रॉसस शुरू होता है कि हमने इसको SSL को आप इंस्टॉल कैसे करना है तो उसके लिए मैं आप आपको बताता हूँ आप दूबारा अपने अपने पैनल में जाएंगे तो यह SSL और TLS का आप्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यह आपको आगे चार आप्शन्स शो करेंगा जिन में से आपने एक स्लेक्ट करना है और आपने उसके थूप जाकर अपनी जो भी आपकी डूमेन है आपने उसको स्क्योर गरता है तो बेसिकली यह प्रॉसस प आप पर्चेस करते हैं या मतलब आपको SSL अगर री की वगड़ा करने पड़ते हैं तो उसके लिए यह यूज होते हैं आपने जाना है Certificates के सेक्शन में CRD इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो यह आपको जितनी भी डूमेंज वगड़ा है वो आपको शो करनी स्टार्ट कर देगा आप अब यह थोड़ी दियर में दिखेंगे इसको यह जो नेक्स सेक्शन आपको शो करेगा अब इदर यह आपको बता रहा है के वबिगनरहक्स.com और यह दुनों और जिरो SSL के साथ लिंक्ट है और इसके मतलब और इसके उपर SSL काम कर रहा है यह सेल्फ सैंड है आप लाइक कभी भी कोई भी जो डुमेन आप परचेस करते हैं एक कोस्टिंग से उसके लिए एक सेल्फ सैंड सर्डिकेट इशू होता ह है बट यह ठीक तरह से वर्क नहीं करता है जब तक आप इसको परचेस नहीं कर लेंदे तो बसके लिए आपने क्या करना है यह इन्स्टॉल का आप्शन आपको लेकर जाएगा नीचे एक और विंडो की तरफ जहां आप जाकर इसकी जो इसलिए विंडल होगारा या बाकी जो जिप में आपको फाइल मिली है वो आपने अपलोड गरनी होगी अच्छा मैं जैसा का पहले भी आपको बता चुका हूँ कि हमारी वेप साइट अल्रेडी वेरिफाइड है तो उसमें आपको यह प्रैक्टिकली करके तो नहीं दिखा सकता बट इदर आप देखें यह आपका CRT है CRT मोस्ट कॉमनली ऐसे होता है कि यह जो मिडल वाली इसकी जो एक्स्टेंशन होती है वो भी CRT के नाम से ही होती है तो आप इदर एक अप्लोड पा आप्शन नजर आएगा इस जगह के रूपर जब आप इसको इंस्टॉल करने के लिए आएंगे तो आप जैसे इस अप्लोड के आप्शन को यूज करेंगे आप दो यह चीज आपको आटोमेटिकली नजर आना शुरू हो जाएंगी CRT फाइली आटोमेटिकली अपडेट कर देगा उसके बाद आपने क्या करना है आपने यह प्राइविट की इदर से लेनी है इस डॉक्मेंट को आपने ओपन करना है इसमें जो भी प्राइविट आपकी जनरेट आप कापी करेंगे और उसको इदर पेस्ट करेंगे आपने इंस्टाल सेटिफिकेट के ऊपर आपने क्लिक करना है इंस्टाल सेटिफिकेट के ऊपर जब आप क्लिक कर लेंगे तो आपको एक पॉप-प शो होगा जिसमें वो आपको बताएगा कि आपका सेटिफिकेट इस जो पैड लॉग जो है यह आपके वेबसाइट पर शो होना शुरूर हो जाएगा SSL Manager में जब आप लोग आएंगे तो आपको यह कुछ domains ऐसी होंगी जो आपको unlock नजर आएंगी जिनके साथ आपको green color का padlock नजर नहीं आएगा but you don't need to worry about it because यह वो domains हैं जो के hosting provider already hook से maintain कर रहा होता है यह आपका cPanel है आपका auto discover dns record है है आपकी mails हैं आपकी web disk record हैं आपके web mail record हैं यह स्क्योर होते हैं क्योंकि hosting provider के थूँ यह चाहरे होते हैं तो basically आपकी जो दो domain publicly use हो रही होती है वो यही होती है जो already आप देख सकते हैं कि इस वक्त पैडलोग के साथ शो हो रही है और यह स्टिल अगर आपको कोई भी परिशानी होती है या आपको किसी भी टाइप का मसला आप तो गाइज ऐसे easily आप अपनी website को secure कर सकते हैं विदाओ showing your website as insecure आप इसको secure शो कर सकते हैं विद पैडलोग और यह जो आपका पैडलोग शो होगा आपको clearly यह browser में नज़र आएगा जैसे के आप यह स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं हमारी जो भी डुमेन आपके सामने आ रही है इसके लेफ्ट हैंड के ऊपर आप एक ताला सा देखेंगे लॉक देखेंगे जो के बंद है और यह website secure है still अगर आप लोगों को ऐसे लगता है कि आप लोग यह चीज हैंडल नहीं कर सकते हैं I am always available for you मेरी टीम आप लोगों के लिए अवेलबल है आप लोग मुझे कभी भी किसी भी बार इमेल कर सकते हैं www.beginnerhex.com अब अब किरें हम आपकी कुईरी को देखेंगे उसको पर परली इंटरें करेंगे हम आपकी जिस हद तक हेल्फ करेंगे फिलहाल अगर आपने मेरा चैनल अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी रिक्वेस्ट है आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें हमें फेस्बूक पर फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो करें सो डाइट हमारी जो भी लेटिस नियूस या जितनी भी हम अपडेट्स वगरा पोस्ट कर रहे हैं वो आपको कंटीनियूसली मिलती रहें और ऐसी बहुत सी चीज़ें जो के आप खुछ से कर सकते हैं वो हम आपके सामने लेकर आते रहें बेसिकली इस ब्लॉग का जो भी मकसद है वो यही है कि हम आप लोगों को ऐसी चीज़ें सिखाएं जो के लाइक आप खुछ से कर सकें और उसमें आपको किसी किसम की कोई परेशानी ना हो तैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो एंड आइओ यू लाइक आप अपने कुमेंट्स में मुझे जूर बताईएगा कि आपको ये वीडियो कैसी रगी आपको अगर कोई परेशानी आ रही है या कोई दुश्वारी पेश आ रही है मुझे वो बताएं आप नेक्स्ट कोई इशू मुझे चाहते हैं उसको डिसकस करना आप मुझे उसका बताएं मैं एक्स्ट उसकी वीडियो बनाकर एकर अप्लोड कर दूँगा आप जितने ज्यादा मेरे फॉल्वर्स होंगे आप लोगों के पास उतनी ज्यादा अपडेट्स वगरा आएंगी मेरी भी इंक